हेलो दोस्तो आप देख रहे हैं हमारी यूट्यूब सीरीज कंस्ट्रक्शन शाला सबसे पहले तो इस सीरीज के पिछले वीडियो पर इतना प्यार दिखाने के लिए धन्यवाद आपने इस सीरीज के पिछले वीडियो में जाना कि PWD, CPWD और बाकी सारी डिपार्टमेंट्स और उनके लाइसेंस के बारे में और आज हम आपको इस वीडियो में exclusively electrical license के बारे में बताएंगे हम आपको बताएंगे कि एक contractor को license की जुरुवत कब पड़ती है और यह कितने तरीके के होते हैं साथी साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि कैसे electrical license से आप अलग-अलग कामों को करके अच्छा खासा profit बना सकते हैं तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंतर तक जैसे कि आपको पता ही है कि एक contractor को अलग-अलग projects पर काम करना पड़ता है इन projects की अपनी अलग-अलग requirements भी होती है जैसे कि काफी projects में labor management के लिए labor license की requirement होती है ठीक उसी तरह से electricity lines पर काम करने के लिए या फिर ऐसे tenders जिसमें काफी heavy या light electrical works होते हैं ऐसे सभी tenders पर काम करने के लिए एक contractor के पास electrical license होना अनिवार रहे है वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे कि electrical license कितने तरह के होते हैं और electrical license से आप कैसे कैसे काम निकाल सकते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आपको जरूरी बात बता दूं कि अगर आपको जानना है कि electrical license के लावा और कौन से licenses को बनवाना पड़ता है तो वो आप हमारी इस series के पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं series का link आपको उपर यहां और नीचे description में मिल जाएगा जैसे हर license की अपनी अलग-अलग class होती है ठीक उसी तरह से electrical license भी अलग-अलग classes के होते हैं आपको यह हमेशा ध्यान लखना है कि अपने काम के nature के हिसाब से ही अपने electrical license को apply करना पड़ता है मिसाल की तौर पर अगर आपको low tension voltage पर काम करना है तो आपको class B supervisor license के लिए apply करना होगा और अगर आपको high tension voltage पर काम करना है तो उसके लिए आपको class A supervisor license के लिए apply करना होगा तो हमेशा अपने काम की requirement के हिसाब से ही electrical license को apply करें electrical license को हम mainly 3 भागों में बाढ़ सकते हैं सबसे पहले आता है wireman license दोस्तो यह सबसे common और शुरुवाती level का electrical license है wireman license से आप छोटी building और houses की wiring और उनसे जुड़े वे सारे काम कर सकते हैं दूसरा आता है electrical supervisor license अब मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा कि electrical supervisor license भी 3 तरीके के होते हैं पहला आता है class A supervisor license class A license से आप किसी भी voltage level की wires पर काम कर सकते हैं असान भाशा में बोलें तो आप सारी high tension wires से जुड़े हुए काम कर सकते हैं दूसरा है class B supervisor license class B license से आप 33 kv या उससे कम के wires पर काम कर सकते हैं तीसरा है mines electricity supervisor license दोस्तों ये उन contractor भाईयों को लेना पड़ता है जो बड़ी-बड़ी mines में electricity से जुड़े हुए tenders पर काम करते हैं अब तीसरा आता है contractor electricity license contractor electricity license भी 4 तरीके के होते हैं पहला contractor class A license दूसरा contractor class B license तीसरा contractor class C license और चौत्था contractor class B license यहां मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि अगर आपको इन license को apply करना है तो हर state का अपना एक state electricity board या department होता है आप वहाँ जाकर नहीं तो उनकी website पर जाकर इन license को apply करने की सारी जानकारी देख सकते हैं और उन्हें apply भी कर सकते हैं अगर आपको अपने state की electricity board या department की website के बारे में जानना है तो वह आप हमारी website पे लिखे हुए इस blog को पढ़कर जान सकते हैं और अगर आपको इन license की eligibility criteria के बारे में जानना है तो वह आप इस blog को पढ़कर जान सकते हैं इन blogs का link आपको नीचे description में मिल जाएगा या फिर आप www.onsightteams.com पर जाकर हमारी blog को पढ़ सकते हैं दोस्तो, electrical license से आप तरह तरह के काम कर सकते हैं जैसे की सबसे पहले आता है governments और private tenders अगर government tenders की बात करें तो हर साल PWD, CPWD या बिजली वी बात बहुत साई tenders निकालता है इन सबी tenders में electricity department से जुड़े वे काम होते हैं और बहुत साई tenders जैसे की dams, canals, powerhouses इन सबी में electric machinery की काफी requirement होती है और काफी जादा volume में electricity department के भी काम होते हैं इन सबी कामों के लिए department tenders निकालती हैं जिन पर आप काम कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे की मैंने आपको पिछले point हम बताया की आप कैसे governments और private tenders पर काम कर सकते हैं तो मैं आपको यहां यह भी बताना चाहूंगा की इन सबी tenders के time to time maintenance tenders भी निकाले जाते हैं क्योंकि जो भी electrical machines और बाकी equipment install किये जाते हैं उनको समय समय पर maintenance की जरूदी पड़ती है तो इन सभी maintenance और repairing के tenders पर आप काम करके अच्छा profit बना सकते हैं तो दोस्तों अभी तक बताये गए तरीकों के इलावा आप एक और तरीके से electrical license से काम निकाल सकते हैं और वो ऐसे कि बहुत बार ऐसा होता है कि किसी tender की eligibility criteria में electrical license mentioned होता है पहले से ही तो बहुत सारे contractors जिनके पास electrical license नहीं होता है उनको अपनी site पर या तो एक electrical supervisor हायर करके रखना पड़ता है या फिर उसको किसी और contractor का electrical license rent पर लेके काम करना होता है तो चाहे आप किसी contractor के अंदर as a supervisor या electrical contractor की तरह काम करें या फिर अपने license को rent पर दें दोनों ही cases में आपको अच्छा खासा profit होगा क्यूंकि market में वैसे भी आज को electrical contractors की demand काफी ज़्यादा है तो दोस्तो यह थी electrical license की पूरी कहानी आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो इस वीडियो को अपने contractor भाईयों के साथ जरूर शेयर करें और हमारी चैनल को subscribe करें धन्यवाद